हमारा ये काम नहीं है कि जय हनुमान ज्ञान गुण सागर जय कबीर तीनों लोक उजागर रामदूत अतुलित बलधामा अंजन पुत्र पवन सुत नामा, वो नहीं है हमारा उद्देश्य। हमारा उद्देश्य ये है इसको करने का कि हम उसकी एक एक अपने जीवन में कैसे उतारें। हमारे जो मन में प्रश्न उठते हैं ना, मन में जो प्रश्न उठते हैं कि सेवक राम जो भी जीवन में कृत्य हैं, माताजी हैं, पिताजी हैं, पुत्र है, भाई है, बंधु है, सेवक है, उसको उस परिस्थिति में कैसे चलना है, यही तो समझ में नहीं आया। इस संसार का यही तो कर्म है, तो हम उसको समझने का हम प्रयास करेंगे तो उससे रामायण से हमको समझ में आएगा। और बड़ी विचित्र विडंबना यह है कि बाकी सब जितने भी लोग हैं आज अपने धर्म को पढ़ने का प्रयास कर रहे हैं, परंतु एक हम ही है कि जो अपने धर्म को समझने का प्रयास नहीं करता। अभी कुछ दिन पहले मेरे एक जगह बात चल रही थी, तो मैंने उनसे पूछा, जी बोले मैं पढ़ा लिखा हूँ। मैंने कहा अच्छा क्या पढ़े लिखे हैं आप? बोले मैंने हिंदू फिलोसफी पढ़ी है। मैंने क्या पढ़ा आपने? बोले मैंने कबीर पढ़ा, मैंने बहुत सारे ये पढ़े। तो उसका हिंदुत्व से लेना देना क्या, सनातन पद्धति से लेना। सनातन पद्धति में ना तो हमने रामायण पढ़ी, ना तो हमने महाभारत पढ़ी, और तो और विडंबना क्या पाल दी, घर में महाभारत मत रखना, घर में महाभारत रख ली ना तो घर में लड़ाई हो जाएगी। सोचो मतलब ये तो हमारे <laughs> मतलब कहां से कहां से बात निकल आई भाई। महाभारत मतलब एक विडंबना ये कि घर में मतलब कैसे कैसे हमारे मनोमस्तिष्क में ऐसे बीज रोपित कर दिए गए। अरे पुस्तक होगी नहीं तो क्या पढ़ोगे भैया? मतलब ऐसी ऐसी स्थिति बना दी गई है कि ऐसे ऐसे एक एजेंडा के तौर पर लोगों ने हमारी संस्कृति को खत्म करने के लिए कार्य किया है। छोटी छोटी कारण समझें, मन में भ्रांति किसी की भी उत्पन्न हो सकती है। हमारे यहां तो निराकार साकार सर्व रूप से परमात्मा की उपासना करने की विधि बताई गई है और उसको हमें स्वीकार करना चाहिए। तो हम उसको स्वीकार करेंगे तो जीवन में कल्याण को प्राप्त करेंगे। आपसे ज्यादा आवश्यकता आपके बच्चों की है, क्योंकि आप जो संस्कार बच्चों को देके जाएंगे ना वो आगे बढ़ेगा। ये पेड़ देख रहे हैं, ये टहनी जब छोटी होती है तो आप मोड़ दो, मुड़ जाएगी। और मोटी टहनी जब पेड़ की हो जाए तो उसको काटनी ही पड़ेगी, वो बदल नहीं सकती। तो जब संस्कार बच्चों का है ना तो उनको डालने का नहीं, नहीं आज चलना है, यहां करना, बच्चा कुछ भी कह सकता है, बड़े प्यार से कुछ करके कैसे कर कर उनके जीवन में देखो बदलेगा जरूर, लेकिन जब वो 60 साल का हो जाए तब बदलना शुरू हो। आपने देखा होगा आपके बच्चे पहले वो रिजिड थे, नहीं बदलते थे, और जैसे जैसे उम्र आगे बढ़ती है जब उनको पता चल जाता है कि बदल गए, तो फिर वो संस्कार, उसका कारण क्या है? जब बच्चा छोटा होता है तो हमारे बच्चे, हम सोचते हैं अरे सो लेने दो आज तो कम से कम हम कर ले आते हैं पूजा। वो मोह जो है ना हमारा, वो हमारे जीवन में, संसार में, हमारे सनातन पद्धति में आज विघ्न उपस्थित कर रहा है। तो आवश्यकता है कि हम बच्चों को प्यार से कुछ में वो सुसंस्कार डालने का प्रयास करें। देखिए, वो विचित्र विडंबना यह है कि हम सब लोगों के साथ में अच्छे लोग भी हैं, खराब लोग भी हैं। आप स्कूल पे चलाते हैं, स्कूल की व्यवस्था करते हैं, कुछ टीचर ऐसे होते हैं जो बड़े इंटरेस्टिंग वे में कहानियां सुनाकर बच्चों के दिमाग में वो कॉन्सेप्ट डाल देते हैं। कुछ होते हैं जो डंडा लेके तैयार होते हैं, और कुछ होते हैं कि वो पढ़ाते ही नहीं क्लास में, भैया मुझसे प्राइवेट ट्यूशन लियो। कुछ ऐसे भी होते हैं ना। तो कुछ महात्मा ऐसे भी होते हैं, कुछ लोग संसार में जो भगवा धारण करते हैं, लेकिन उनका इच्छा होती है कि सामने वाले के पर्स में कितने पैसे हैं। वो art of giving, art of living की जगह आर्ट ऑफ गिविंग को, आर्ट ऑफ डोनेशन को, वो उसको क्रिएटिविटी करने का प्रयास करते हैं। तो आप सोचें कि हमें कहाँ ले जाना है अपने आप को, अपने बच्चों को, तो हम उस तरफ ले जाएं। पूजा से, प्रार्थना से जीवन में सरलता उत्पन्न होगी और कल्याण का मार्ग प्रशस्त होगा।